Hello everyone, a very good morning to all. उम्मीद है आप सभी ठीक होंगे, अपना खास ख्याल रख रहे होंगे। good morning India में आपको बताएंगे कि आज की ताज़ा खबरें क्या है, लेकिन उससे पहले सुबह की ताजगी को और ज़्यादा ताजगी से भर देते हैं, जिसके लिए कुछ पंक्तियां मैं लेकर आई हूं। आज कह रही श्वास से धीरज रखना सीख, बिना मांगे मोती मिले, मांगे मिले ना भीख। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की ताज़ा खबरों की। बिहार में घटते संक्रमण को देखते हुए बुधवार से राज्य सरकार ने कुछ छूट बढ़ा दी है। मंगलवार को हुई क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक के बाद इसकी घोषणा की गई। अब नई गाइडलाइंस के अनुसार 16 से 22 जून तक सुबह के 6 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक दुकानें खुली रहेंगी। वहीं नाइट कर्फ्यू शाम के 7 बजे की जगह रात के 8 बजे से सुबह 5 बजे तक रहेगा। मंगलवार को आई नई गाइडलाइन में कई नियमों में फेरबदल नहीं किया गया है, यानी कुछ पाबंदियां पहले की तरह ही रहेंगी। स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान अभी बंद ही रहेंगे। शॉपिंग मॉल, धार्मिक स्थल, क्लब और जिम, पार्क को भी अभी खोलने की अनुमति नहीं दी गई है। वहीं सार्वजनिक स्थलों पर भी हर तरह के कार्यक्रमों पर रोक है। जम्मू कश्मीर में श्रीनगर के नौगामा में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच पिछले कई घंटों से मुठभेड़ जारी है। कश्मीर जोन पुलिस ने बताया कि इस मुठभेड़ में एक आतंकी को मार गिराया गया है, जिसकी पहचान अभी तक नहीं हो पाई है। वहीं एक से दो आतंकियों के इलाके में छिपे होने की आशंका है। फिलहाल सुरक्षा बलों के जवान इलाके में सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। बताया जा रहा है कि सुरक्षा बलों को इलाके में दो से तीन आतंकियों के छिपे होने की जानकारी मिली थी। इसके बाद सुरक्षा बलों ने इलाके की छानबीन शुरू की। इसी दौरान आतंकियों ने सुरक्षा बलों पर फायरिंग करनी शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई में सुरक्षा बलों ने एक आतंकी को ढेर कर दिया है। कोरोना के साथ साथ भारत ने मई के महीने में चक्रवात यास और तौकते नाम की दो प्राकृतिक आपदाएं भी झेली हैं। तटीय क्षेत्रों में इन दोनों तूफानों ने काफी कहर बरपाया, लेकिन इसके प्रभाव की वजह से मैदानी इलाके भी अछूते नहीं रह पाए हैं। असम में बारिश के चलते सब्जी और फल किसानों की फसलें खेतों में खड़ी खड़ी डूब गईं। ऐसे में उन्हें भारी आर्थिक नुकसान उठाना पड़ा है। साइक्लोन तौकते ने गुजरात के सौराष्ट्र के जिलों में काफी नुकसान पहुंचाया। यहां राजकोट जिले में मूंगफली और बाजरे की खेती प्रमुख रूप से होती है। इस बार की फसल हर बार से बेहतर हुई थी। ऐसे में यहाँ के किसानों की आंखों में चमक उठी थी कि इस बार वो ठीक ठाक मुनाफा कमा पाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। सरकारी तेल कंपनियों की ओर से आज फिर पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी की गई है। आज डीजल की कीमत अधिकतम 14 पैसे तक बढ़ी है, तो वहीं पेट्रोल की कीमत 25 पैसे तक बढ़ी है। आज दिल्ली में डीजल का दाम सतासी दशमलव चार एक रुपए, वहीं पेट्रोल का दाम छियानवे दशमलव छह छह रुपए प्रति लीटर है। मुंबई में पेट्रोल की कीमत एक सौ दो दशमलव आठ दो रुपए, जबकि डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव आठ चार रुपए प्रति लीटर है। वाहन ईंधन की कीमतों में बीते एक महीने में छब्बीसवीं बार बढ़ोतरी हुई है। इसके साथ पेट्रोल के दामों का शतक लगाने वाले राज्यों में कर्नाटक भी शामिल हो गया है। इन शहरों में डीजल और पेट्रोल की कीमतें कुछ इस प्रकार हैं। दिल्ली में डीजल की कीमत सतासी दशमलव चार एक रुपए प्रति लीटर है, वहीं छियानवे दशमलव छह छह रुपए प्रति लीटर पेट्रोल है। मुंबई में चौरानवे दशमलव आठ चार प्रति लीटर डीजल है, तो वहीं एक सौ दो रुपए बयासी पैसे पेट्रोल की कीमत नजर आ रही है। कोलकाता में नब्बे दशमलव पच्चीस पैसे डीजल की कीमत है, वहीं पेट्रोल की छियानवे दशमलव पाँच आठ रुपए। चेन्नई में बयानवे दशमलव शून्य चार प्रति लीटर डीजल बिक रहा है, वहीं संतानवे दशमलव नौ एक रुपए प्रति लीटर पेट्रोल बिक रहा है। bollywood के खिलाड़ी अक्षय कुमार ने अपने लंबे करियर में bollywood को कई हिट फिल्में दी हैं। लोगों में अक्षय कुमार की फिल्मों को लेकर एक अलग तरह की दीवानगी रहती है। अक्षय ने अपने एक्शन के साथ साथ रोमांस और कॉमेडी से दर्शकों को काफी लुभाया है। ऐसा ही एक फिल्म है खिलाड़ियों का खिलाड़ी। खिलाड़ियों का खिलाड़ी वो फिल्म है जो 25 साल पहले रिलीज हुई और सुपरहिट हुई थी। इस फिल्म में अक्षय का मशहूर रेसलर अंडरटेकर के साथ काफी चर्चित फाइट सीन भी है, जिसने लोगों को अपना दीवाना बना दिया। इस फिल्म की सिल्वर जुबली पर अक्षय ने अपने पोस्ट में अंडरटेकर के साथ हुई उनकी फाइट सीन की सच्चाई बता दी है। उन्होंने कहा है कि उस सीन में अंडरटेकर की जगह कोई और था। good morning India की खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए News World India और हमेशा अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।